हाय एवरीवन, Harsh Priya ki Kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज बनाने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा healthy और 15 मिनट में झटपट सा नाश्ता, जिसके लिए सबसे पहले लेना है एक कप पोहा और अच्छे से दो से तीन बार पानी से इसे वॉश कर लेंगे और कुछ सेकंड के लिए इसे हम भिगो कर रखेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर पोहा धो लिया है अच्छे से। इसके बाद इसमें डालेंगे एक चौथाई कप सूजी और एक चौथाई कप दही। अच्छे से तीनों चीज़ों को मिक्स कर देंगे। यहाँ पर पोहे का अच्छे से सॉफ्ट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इसमें और कुछ चीज़ नहीं, बस ये ही दो तीन चीज़ें जाएँगी। तो ये देखिए मैंने अच्छे से सूजी, दही और पोहे को मिक्स कर दिया है, जिससे सूजी भी अच्छे से फूल जाएगी। तो 10 मिनट के लिए इसको रेस्ट पर रख देते हैं। अब यहाँ पर मैंने दो हरी मिर्ची ले ली है, जिनमें से एक को एकदम बारीक चॉप कर लेना है हमें। तो बहुत छोटे छोटे से इसके टुकड़े करेंगे ताकि ये नाश्ते में अच्छी भी लगेगी और बाहर नहीं निकलेगी। और एक और जो हरी मिर्ची ली है, इसे इस तरह से चार हिस्से में डिवाइड करके हम इसे रख देंगे, ये तड़के के काम आएगी। तो ये देखिए मैंने मिर्ची को भी कट कर लिया है। इसके बाद थोड़ा सा हरा धनिया लिया है, इसे भी एकदम बारीकी से कट कर लेंगे। और अब इन चीज़ों को हम साइड में रख देते हैं। यहाँ पर 10 मिनट पूरे हो गए थे, सूजी भी अच्छे से फूल चुकी है, पोहा भी काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। इसे अच्छे से हमें मसलना है दो से तीन मिनट के लिए ताकि ये एकदम डो की जैसा हो जाए, जैसे कि हम आटा लगाते हैं बिल्कुल वैसा हो जाएगा, चिकना हो जाएगा। तो थोड़ी देर के लिए इसको मसल लेंगे। अब इसमें डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया, बारीक कटी हुई हरी मिर्ची और थोड़े से इसमें और मसाले जाएँगे। बहुत ज़्यादा इसमें मसाले नहीं जाते हैं, बिल्कुल थोड़े से ही, जैसे कि चिली फ्लेक्स या फिर लाल मिर्च का पाउडर डाल दीजिए अगर चिली फ्लेक्स ना हो तो। और अब यहाँ पर देखिए मैंने नमक डाल दिया है, लेकिन सॉरी कि मैं वो क्लिप रिकॉर्ड नहीं कर पाई। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे। एक छलनी ले ली है स्टीम करने के लिए और उस पर मैंने बटर पेपर डाल दिया है उसी की साइज़ का कट करके। अभी जो हमने चिली फ्लेक्स, हरा धनिया और हरी मिर्ची डाली है, नमक ऐड किया है, इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। एक बात ध्यान रखिएगा कि अगर आप लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे तो नाश्ता थोड़ा सा रेड कलर में आ जाएगा और अगर आप इस तरह से चिली फ्लेक्स डालेंगे तो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेगा देखने में। आप हाथों में लगा लीजिए हल्का सा ऑयल और अच्छे से इनकी छोटी छोटी सी बॉल्स बना लीजिए। या तो आप बॉल्स भी बना लीजिए या फिर इस तरह से गोल गोल टिक्की जैसा बना सकते हैं। तो ये भी देखने में बहुत अच्छा लगता है, बॉल्स भी अच्छी लगती हैं और बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो ये देखिए इस तरह से मैं बारी बारी से छोटी छोटी सी ये टिक्की बनाकर तैयार कर रही हूँ और इन्हें हम छलनी में रखते जाएँगे। तो ये देखिए मैंने एक छलनी में ये टिक्की बनाकर तैयार कर ली है और बाकी के भी हम इसी तरह से बनाकर तैयार करेंगे। अब यहाँ पर मैंने इडली वाला ओवन ले लिया है जिसमें मैंने पानी गर्म करने रख दिया था। तो जो छलनी हमने ली थी वो रख देंगे और इसके साथ ही मैंने एक और प्लेट तैयार कर ली है। इसमें ये जो बटर पेपर है मैंने गोलाई में कट किए थे ना, तो उसके टुकड़े बच गए थे, तो उन्हें मैंने इस तरह से सेट कर दिया ताकि वो काम में भी आ जाएँगे, वेस्ट नहीं जाएँगे। तो ये देखिए मैंने दूसरी प्लेट भी इडली के ओवन में रख दी है। और ये देखिए, दिखने में कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है, एकदम सिंपल है, बिना सोडा, बिना ही इनो के बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हमारा ये नाश्ता बनकर तैयार होता है। तो अब इसे ढक देते हैं और पूरे दस मिनट के लिए हम इसे स्टीम देंगे। मैंने बीस का इशारा कर दिया, पर दस मिनट के लिए स्टीम करना है। अब इडली का जो ओवन है, इसका ढक्कन हटा देंगे और ये देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। जब कोई भी चीज़ बनाते हैं और वो अच्छा दिखता है, खाने में अच्छा लगता है तो बहुत ज़्यादा खुशी होती है। और ये जो नाश्ता मैंने बनाया है, बच्चों के लिए एकदम परफेक्ट है, आप उन्हें ये टिफ़िन में भी दे सकते हैं। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है, एकदम सिंपल, इजी और healthy. तो यहाँ पर देखिए दोनों प्लेट्स मैंने निकाल ली हैं। अब एक तड़का पैन ले लेंगे और इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून ऑयल, थोड़े से करी लीव्स और थोड़ा सा इसमें राई डालेंगे, जो हरी मिर्ची कट करके रखी थी वो डाल देंगे। और यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ ये कितना ज़्यादा स्पॉन्जी है, कितना ज़्यादा सॉफ्ट है, एकदम रुई के जैसा, बिना सोडा के, बिना इनो के। तो अब एक एक करके हम ये बॉल्स इस तड़के पैन में डाल देंगे और इन्हें हम अच्छे से तड़का लगाएँगे। बहुत ज़्यादा ऑयल का इस्तेमाल नहीं करना है इसमें। थोड़ा सा मैं ऊपर से चिली फ्लेक्स ऐड कर रही हूँ और यहाँ पर मैं सफ़ेद तिल डालना भूल गई थी तो वो भी मैंने ऐड कर दिया है। और अच्छे से इन्हें हम इस तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएँ और सब पर बराबर मात्रा में तेल भी जाए और बाकी की चीज़ें भी। तो ये देखिए, इस तरह से आप दो से तीन प्लेट बनाकर तैयार करेंगे तो पूरी फैमिली के लिए आराम से हो जाता है। तो नाश्ते में इसे हम हरी चटनी के साथ और आप नारियल की चटनी के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। मैंने टोमेटो केचप लिया है और हरी चटनी ली है तीखी वाली। तो ये लीजिए दोस्तों, सिर्फ पंद्रह मिनट में ये नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। बहुत ही इजी है, healthy है एंड quick recipe है। ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है देखने में, खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो कैसी लगी आज की ये रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड अपना ध्यान रखिएगा।